तस्वीरें पहादुर गड़की हैं जहां नगर परिश्द चुनाओं की वोटिंग से पहले इनेलों ने पीजेपी को बड़ा जटका दिया है बतादे कि पूर्वांचल प्रकोष्ट के प्रदेश संपर के प्रमुक और प्रदेश कारेकारणे सदसे प्रदीप सिना ने प्रत्रों पर सवाल खड़े किये हैं और बीजेपी को भीड तंत्र करार दिया है बतादे के प्रदीप सिना को इनेलों पार्टी के प्रदेश अद्यक्षि नफे राठी ने पार्टी का पहना कर उनका स्वागत कि और कहा कि पार्टी को उनके आने से प्रदेश में मजबूती मिलेगी और साथ ही नगर परिशेद चुदाओं में इनेलों प्रत्याशी की जीत होगी इस दोरान उन्होंने मीडिया से रुबरू होते हुए प्रदेश पर कटाक्ष किया और कहा कि कॉंग्रेस का तो अधिकारी वीजेपी छोड़ दी इन्होंने कली छोड़ दी थी और आज इंगे नेसल उप्रदल पर्टी में से अमेल हुए है हम इनका स्वावित करते हैं और हमें पूरी आश्या है कि इन सभी साथियों के बदोलत जाम नगर परिशतिक चुनाओं में इनका एहम योगद अधिकारी वीजेपी छोड़ करके आए है क्योंकि बीजेपी के जो यहां के जो लोकल नेता थे उन्होंने कोई भाव नी दियार नाव को इनकी मदद की कभी भी मदद नी की तो इन्होंने जो रास्ता चुणया है एगे ले ने शनुता लोक्तर पार्टी में परिवार मान हम बदाई देते हैं उनको और एडियन नेशनल लोक्तर पार्टी के नेता चोद्रियों परगास चोटारा जी से सलामसवरा करके और पार्टी के सभी साथ सेनियर साथियों से सलामसवरा करके निर्ड़े हुआ था सरसमीती से कि हमें इंडिपेंडेंट उमिद्वार को जिस तरीके की रिजल्ट आएं सर क्या पहले से उमिद्थी यह संका तो जायर की जारी थी कि कॉंग्रेस की तरफ से गड़बड हो और वह होगी यह तो पहले से चोद्रिय अभाई सिंग चोड़ाना जी तो पहले सिंका वेक्ट करेंगे क्योंकि कॉंग्रेस में कई तरह के जादा बढ़ेंगी उससे जादा बढ़ेंगी उससे जादा मनमुटाओ बढ़ेंगी गांगरेस का तो इससे भी बंठाएदार हो गया है राजसवा चुनाओ को लेकर इनेलो प्रदेश द्यक्षि नफे सिंग राठी ने कहा कि इनेलो की एक वोट ने उनकी जीत में एहम भूमी का निभाई है नफे सिंग राठी ने उम्मी जताई है कि कार्थिके शर्मा हर्याना प्रदेश के लिए बहुत भेटर काम करेंगे और राजसवा में हर्याना के लोगों की आवाज को बिलंद करेंगे पहले से ही उम्मी थी कि कॉँछ न कुछ गड़बर करेगी जो चुनाओं के परिणाम बदलेगी और हुआ भी ऐसा ही उन्होंने कहा कि कॉंग्रस का तो बंटाधार हो चुका है आने वाले समय में कॉंग्रस निताओं के बीच गी तल्क और बढ़ने जा रही है इस दोरान उन्होंने प्रदीब सिना को लेकर कहा कि निकाय चुनाओं से पहले प्रदीब सिना के बीजेपी को अलविदा कहने से बीजेपी को नुकसान और इने लोगो काफी फाइदा मिल सकता है पंजब के स्री टीवी के लिए बहादुरगर से प्रविन कुमार धनकर की रिपोर्ट